वेलो, मैं भी परावल आप सभी का स्वागत करते हूं, आपके अपनी चैनल रावल कॉंसेप्ट में मौरवन्ष हम लो कर रहे हैं, लास्ट क्लास में हमने मौरवन्ष की अर्थफुवस्था किस तरीके की थी, यहां तक देखा था आज की जो क्लास हैं हमारी, वो मुख्य रूप से मौरवन्ष के सामाजिक इस्थिती और सांस्प्रतिक एवं कालात्मक द्रिस्टी से किस तरीके का विकास हमें मौरवन्ष में दिखाई देता है, इस पर मुख्य रूप से आधरित है अगर हम किसी भी समाजिक इस्थिती की बात करने किसी काल विश्य इसकी, तो मुख्य रूप से उस काल की दास्प्रता, शूत्रों की इस्थिती एवं महिलाओं की इस्थिती वेही जादतर परिवर्तना में दिखाई देते हैं परिवर्तन का जो कराम है, वो इनी तीन चेत्रों में जादतर दिखाई देता है, वही अधिन की द्रस्टी से भी महिलाओं है इसके अलावा जो जादतर कॉश्यंस आते हैं सामाजिक इस्थिती से, वो भी इनी चितर तीनों चेत्रों से आते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं, शुद्रों की इस्थि, फिर दासों की इस्थि और महिलाओं की इस्थि, इसी किरام में हम इसकी सामाजिक इस्थि को देखेंगे अगर हम मौरवंश की सामाजिक इस्तिती की बात करें तो इंडिका मैंगल सिरी द्वारा रिखी हुई और अर्थशास ये दो महतोपूर ग्रंथ हैं जिसके माधलम से हमें मौरवंश के विशय में जो सामाजिक इस्तिती है उसके विशय में संभूर जाज़करी प्राप्त हो शुद्रों की इस्तिती इतनी स्पस्ट नहीं थी उत्तरपैती कालमजा की शुरू होती है और शुद्रों की एक अलग सेवक वर्व के रूप में वह उभर कर आया है उस तरह से अगर हम देखे तो यहां पर चारों वर्णों की अलग-अलग विवस्था दिखाई देती है पेशा बदलने का हभिकार नहीं था इसकी अलवा एक और परवर्टन नहीं दिखाई देता है कि जो जाती विवस्था से बाहर विभा करने की अनुमती भी यहां पर नहीं थी क्योंकि अलग-अलग जाती हों कि मातरपता की संतानों को यहां पर वर्ण सेंकर कहकर संपोधित किया जाता था और उनकी इस्तिती शूट्रों से भी हेड्रिस्टी की समझी जाती थी इस तरह किसे हम देखते हैं मानव विवस्था बिल्कुल इस पस्ट रूप से हमें दिखाई देती है नेक्स आते हैं कि शूट्रों की इस्तिती कैसी थी तो शूट्रों की इस्तिती की अगर हम बात करें तो आरे कहा गया है यानि कि इतनी जादा खराब इस्तिती नहीं थी इतिन इन से जाता जो खराब इस्तिती में इस समय में रखे गए है वो है मलेक्ष शूत्रों के बाद करें तो उनको वारता का अधिकार प्राप्त था वारता हमने कल जब लास्ट क्लास देखी थी उसमें देखा था कि वारता क्रशीष कर्म पशुपाला एवो वारती वारतीनों को समलित रोप से वारता कहा गया है यानि कि शूत्रों के अगर हम बात करें तो इस समय में आर्थी किरिया कलाब के जो महतों कूछेत्र थे उनमें भाग लेने का अधिकार शूत्रों को प्राप्त था ब्रह्मदे वो भूमी जो कि सिक्षक और पुरोहित वर्ग इस समय में अच्छी इस्तिती में था उसको जो भूमी दान दी जाती थी उसको भ्रह्मदे कहा गया है यानि कि ब्रह्मदे वो भूमी जो कि सिक्षक, भ्रामबड और उन परोहितों को दान दी जाती थी मौरवेंश में इंडिका मैं विस्थनीज द्वार रचित है उसमें कहा गया है कि संपूर समाज साथ वर्गों में विवाजित था यानि कि इस काल में इंडिका में जो लिखा गया है कि संपूर समाज साथ वर्गों में विवाजित था यानि कि उसने जो पेशा लोगों के द्वार अपनाए गया है उसको जाती ववस्था के आधार पर विवाजित किया है जैसे कर्मकार, शूत्रकार, कताई बुनाई वल जुलाहा, धोबी इस तरीके की कर्म के आधार पर उसमें जाती वस्था के आधार पर लोगों का लिधारण किया है संपूर जाती हों को सेना में भरती होने के अधिकार था जिसमें शूत्र भी समिलित थे यानि की जैसे छतरीय वर्ण, छतरीय वेश और धामाण वर्ध के लोग सेना में अधिकार थे भागीदारी लेने के उसी तरीके से सूत्रों को भी अधिकार था की आप सेना में भाग ले सकते हैं यहां पर क्रशक शूत्र का शब्द का प्रयोग किया गया है क्यूंकि उनको वारता का जिकार था और वारता में क्रशी कर्म सम्मिलित है यानि कि इस सवें के जो शूत्र थे उनको क्रशक शूत्र कहा गया है मलेक्षों से भिन इस्तिती, मलेक्षों की इस्तिती, शूत्रों से जादा ही इस्तिती हमें दिखाई जैती है ये रही शूत्रों की इस्तिती, more revenge में अब next आती है आपके दास व्यवस्था, हाँ दास व्यवस्था इस्था पे थी पुरुस्ता सवस्ता तो थी ही, उसमें इस्थाई और इस्थाई दो तरह की थी इस्थाई, इस्थाई वाले जो थे वो आपके आजीवन दास रहते थे अपने मालिक के अधिकार में और जो दूसरे थे अल्पकालिक उनको कुछ-कुछ सुविधाय परदान की जाती थी याने कि कुछ हद तक उनको कुछ-कुछ वतंतरता परदान होती थी जोकि अल्पकालिक दास होते थे इसके अलावा बुछ महिलादासिया भी पाई गइने हैं जिनको ध्रात परिचारिका, उपचारिका कहकर संबोधित किया जाता था इसके अलावा एक और श्रेणी महीला दासें की पाई जते हैं वो है बंधक दासी यानि कि पुरुष दास व्यवस्था के साथ साथ महीला दासी भी हमें मौरेवंश में दिखाई देती हैं जाती व्यवस्था बहुत जादा कठोर थी, पेशा गदलने का अधिकार नहीं था, जाती के बाहर विभा करने का अधिकार नहीं था जैसे ब्रामबणों की स्थ conti बहुत अच्छी थी उसे तरीके से दार्षनें को पृषिती थी यहाँ पर बहुत अच्छी थी उनसे किसी भी प्रकार का कर यहाँ पर नहीं लिया जाता था कर्मुक्त जीवन जो है गो दार्षनें बिताते थे इनके साथ एक सीमा के धारित हो दिया कि अगर किसी भी तरीके से इनकी भविश्यवाणी गलत निकल लाती है तो उनको यहाँ पर सजा का प्रावधान था उसमें जो उनको सजा प्रदान की जाती थी वो है कि उनको जीवन भर मौन लेने का ये बोला जाता था इस तरीकी सजा हमें दाश्रिकों की संधर में मौरवनश में देखने को मिली गए उसके बाद आता है हमारा नेक्स्ट महिलाओ की स्थिति मौरवनश में कैसी थी मौरवनश में अगर महिलाओ की स्थिति की बात करें तो पुनर विवा का अंगो अधिकार था नियोग प्रिठा का अधिकार था, सती प्रिठा का नहीं देगने को मिलती है लेकिन कहीं कहीं यूनानी दाश्रीकों के द्वारा ये कहा गया है कि जो उत्तर पस्चिन छेत्र की सेना थी वहां के सेनिकों की पत्नी को सती होने के संद। कुछ-कुछ हमें साक्षे प्राफ्थ होते हैं लेकिन अगर जादा तक छेत्र की मौरवन्ष की बात करें तो उमाँ पर हमें सती प्रथा जैसी कोई भी चीज दिखाई नहीं देती दहेश प्रथा थी, दहेश प्रथा थी अमाँ पर विभा आधी के सर्मसर में कुछ-कुछ उपहार स्वरुख दिया जाता था यानि कि दहेश प्रथा का हमें साक्षे मौरवन्ष से प्राप्थ होते हैं वेश्य अव्रती थी जिनको रूप जीवा कहा जाता था विभा विच्छेर का अधिकार पुर्चों के सासा महिलाओं को भी था अर्थशास्त्र से हमें इसके संदर्म में जानकारी मिलती है इसके अलावा इसको मोक्ष कहा गया है अर्थशास्त्र में तलाप को मोक्ष कहा गया है और महिलां को भी तलाक लेने की अनुमती मौररंश में प्रदान की गई थी अर्थ शासर में एक और फिरकार की महिलां का उलेक है उनको परिवार्जक यानिकी सन्यासी महिलाय कहा परावया है और उनको समाद में बहुत सम्माजनेक द्रिस्टी से देखा गया है इस तरह के से महिलाओं की स्तिती हमें दिखाई देती हैं मौरेमंश में विभा की आयुन रधारिती 12 श्त्री की और 16 पूरुष की आयुती विभा के लिए अंगरक्षिका महिलाई भी दिखाई देती है यानि कि इरानी जो आक्रमार का प्रभाग था कि इस समय में वहाँ से हमने अपनाया था कि अंगरक्षिका जो नियुक्त हो देते उसमें हमने महिलाओं को भी नियुक्त करना शुरू कर दिया था जिसमें महिला अंगरक्षिका ह बहुत अच्छी चीजें यहां पर थी और कुछ-कुछ हमें ऐसी चीजें दिखा जेती जिनको आगयाने वाले काल्में सुधारने के लिए भी प्रयास किये गए हैं अब ही नहीं बहुत आगे आने वाले काल्म जैसे की सतीपर्था जैसी चीजें हैं उसको रोक लगाने के लिए कारे किये गए थे अब आते हैं यहां की सिक्षा विवस्थारम साहिते सिक्षा का महत्पूर केंद्र था तक्षिसेला जो की उत्तर बस्चिंचेत्र में पढ़ता है वहाँ से ही जो इसके चंद्रगुप्त मौर संस्थापक थे मौरवन्ष के उनके द्वारा सिक्षा प्राप्त की गई थी तक्षिसेला से मौर वन्स के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर के द्वारा जो सिक्षा प्राप्त की गई थी तक्षिसिला से अगर कॉशन यह आता है कि मौर वन्स का सिक्षा का प्रमुख केंगर कौन सा था तक्षिसिला कहा से सिक्षा किस किस नहीं ना से सिक्षा प्राप्त कही थी चंदरबुक तुमार इसके लाब एक और राजा है वो है प्रसेंद जीद उनके द्वारा भी सिक्षा तक्षिसिला से ही प्राप्त की गए थी दूसरा एकौन मैंतों कोशन है यह है कि इस समय के साहिते कौन-कौन से के तो अर्थशास्थ, कौटली द्वारा, मुल्चित है, इंडिका, मेगस्तिनीज के द्वारा है इसके द्वारा अस्टाथाई एवं कात्याईनी यह ग्रण्थ है जो कि इस समय के है, मौरवर्श के ग्रण्थ है यह रही आपकी साहिते और सिक्षा, महिलाओं की स्थिति, शूद्रों की स्थिति, जात्री ववस्था एवं दासों की स्थिति अब आता है मुहतों कौन, विशेक कला कला के संधर में कि अगर हम बात करें, तो जैसे कि हमने पुरा पाशान काल से प्राची भारत को पढ़ना शुरू करा तो पुरा पाशान काल से लेकर सिंदुग हाटी सभ्यता था, एक अलग काल चला आ रहा था और अचानल से सिंदुग हाटी सभ्यता डिस्ट्रोई हो गए उसके बाद वैदिक सभ्यता शुरू होती है तो पुरा पाशान काल से लेकर अपर सिंदो घाटी सभ्यता की कला की बात करें तो वहाँ पर हमें कला का वेकास दिखाई दे रहा था पुरा पाशान काल में जैसे की भित्ती चित्र है, गुफाओं में ये सारी चीज़ें दिखाई दे रहीं थी उसके साथ हमें जो सिंदुगाटिसभता है वहाँ पर मूर्ति कला और सिक्को पर हमें उध्कियन trafficking work हमें दिखाई देता है इस पाप्त्य कला इस सरीकी की विवस्ता हमें महा दिखाई देती है लेकिन जब वो पूरी तरीकी से पतन हो चाता है और जब वैधिक संस्कृति शुरू होती है एक नई संस्कृति की शुरुआध यह नई चरण की शुरुआध हमें प्राची भारत में देखने को मिलती है वहां पर्लामेना तो वैधिक काल से लेकर महा जन्पत्का तक कला का विकास दिखाई देने को नहीं मिलता है कला का जो विकास उसके बास इंदुगाटी सब्वेता के बाद जो शुरू होता है वो हमें दिखाई देता है मौरेवन्ज से अगर हम मौरेवन्ज के कला की बात करें तो दो तरीके से कला दिखाई विकास दिखाई दिखाई दिता है एक तो राज की संदक्षर में दूसरा है लोग कला के संदर्व में राज की संदक्षर में कला पनपी और लोग कला की संदक्षर में कला हमें मौरे मैंश में दिखाई देती हैं राजकी सन्नक्षण की बात करें तो दो तरीके की कला है मौरे प्रसाथ और डूसरी है स्थम कला मौरे प्रसाथ की बात करें तो जो भवन थे जैसे कि बुलंदी वाग में था एक हमने जब करा था अभी लेखो वाला चैप्टर तो हमने इसका रिफ्रेंस किया था इसके अलावा कुम्भार में थे यहाँ पर हमें राजक्रसाथ नहीं को मिलते हैं जो कि बहुत जादा भव नहीं है वहाँ साधहरण से लगणी के बनाए गए हैं इस तरीकी की कला हमें दिखाए देने को मिली है राज्किय संदक्षर में मौरे हिसाथ बनाए गए हैं दूसरी काला का वितास दिखायों देता है W believes निर्माण ये भी अमें राज्किय संदक्षर में दिखाया देते हैं सुद्नतर गूप से श्थम् répondre का निर्माण दिखे आ गया था तो बलुवा पत्थर के बनाए गए थे इसकी पॉलिश बहुत जादा महत्वून इस्थान रखती है मौरकाली इस्थमों की पॉलिश ठीके सीधा है उपर से लिए नीचे तक इतना जमीन में है एक ही एक आश्व पत्थर का बना हुआ है जो पूरा एक ही पत्थर का प्रियोकी आगया उसके लिए जो शब्द यूज होता है वो है एक आश्व एक ही पत्थर का है जितना जमीन में है उतना ही उपर है लेकिन ये पूरा का पूरा एक ही पत्थर का बना हुआ जो इस थम्भ है वो हमें दिखाई देता है इसमें मुख्य रूप से क्या था? यस्टी बनाई जाती थी एक चौकी उसके उपर उल्टे कमल की आकृती और उसके उपर किसी पशू की आकृती को बनाया जाता था पशू की आकृती में अगर हम देखें तो महत्वकून है रंपुर्वा में बैल की आकृती हमें देखने को मिलती है वहीं सांची और सारनाथ की बात करने तो हमें सिंग की आकृती देखने को मिलती है सारनाथ पे हमें एक और आकृती देखने को मिलती है यह है स्थम्ब कलाता के कास जो की मौर रवंच में दिखाए गया जिसके डिटेल में हम जब अशोप काली निस्थम्ब करे थे वहां हम डिटेल में इसको पढ़े दें इसके अलावा राजप्रसाद जो की बुलंती बाग एवं कुमहा में प्राप्त होते हैं बहुत साधरन आक्ति हैं और उसको लपड़ी के द्वारा बनाए गया बहुत जातर घव्व्वे इमारत हमें या मौर रवंच के संधर में देखने को नहीं मिलती है नेक्स्ट है जो लोककला का विकास हुआ है वो क्या है पर्थम के यक्ष बेस नगानी यक्षणी एवं चमण धारणी इस तरीके की कुछ-कुछ जो मूर्दी कला है उसका विकास हमें दिखाई देने को मिला है अशोक काल में लेकिन वो लोककला के संधर में मूर्थियां अलग-अलग जो लोककला के में जो प्रिव तुप की जाते थे उनकी मूर्थियां हमें देखने को मिली है लेकिन वो भी अलग-अलग है वो किस तरीके से है में तो मत्रा के पर्थम से प्राफ यक्षी की मूर्थि बेस दगर से प्राफ यक्षी की मूर्थि दीदार गंज इसे प्राप्त चमार राहनी की मूर्ति यह हैं वो मूर्तियां जो की लोग कला के संधर्व में जुड़ी हुई हैं इसके अलावा एक और कार मौरवनश की सब्सक्राइब किया गया वह सांची एवं भरुत की स्थूपों का निर्माड किया गया एवं धर्ब राजिका लेकिन उससे जुड़े हुए जो और पार्ट है जैसे कि उसके तोरण ब्वार वोगेरा है वह आगयाने वाले कार्म लगवाए गए तो इस तूप सांची और भरुत की अशोप के कार्में बनाए रहे हैं इसी के साथ साथ धर्ण राजिका स्थूप कहां पर हैं तक्षित कि तो एक अर्द चंड्राकार इस तरीके की आकृती में प्राप्त होता है जिसमें बाग में यह जो रेलिंग है जोड़ दी गई है जिसपर यहां पर छोटा चोटा वूर्थी करण किया गया है यहां पर इस तरीके से चार घोरण दुवार हैं इसके अलावा यहां पर यह चत्र हर्मी का और यह चत्र इस तरीवी के सिंपर आक्रती हमें स्टूप की दिखाई देती है जो बनाई ले थी बाद में यह सब चीजें जोड़ी गए हैं मुख्य रूप से स्टूप जो होता था अर्वचंद्राकार एक टीला होता था यह है अगर हम फार्थ करें तो हमने देखा था आजीवक संप्रदाय को संदक्षर मेरों विश्व जौपडी सुदामा एवक कर्ण चौपड गुफा बराबर नामा के स्थान पर बनाई थी जो जो यह तो आजीवक संप्रदाय से हैं विश्व जौपडी सुदामा कर्ण चौपड गुफाएं कहां है इस राज्य में है बिहार पे मिलती है इसके अलावा गुपी का गुफाओं का निर्मार्ण किया गया है नागार्जुनी पहाडियों में इस तरीके से चलता है कि जो और मोर्यवश की कला हमें विहार की च्छेत्र में मिलती है इस तरीके से कला का विकास हमें मोर्यवश में दिखाय देता है उसके बाद मोर्य वंश का पतन नेक्स्ट और लास्ट फॉपिक मौरवंश से सब्मंदिन मौरवंश का पतन बहुत बड़ा सामराज था कींद्री करत सामराज था बहुत अच्छे चंद्रबुप्त मौर बिन्दुशार और असोग जैसे राजा के द्वारा यहां पर शाशन किया गिया लेकिन अन्तत है इस सामराज का पतन हो गया उसके पीछे बहुत सारे कारण विविन विद्वानों के द्वारा बताए गए हैं जिसमें कुछ लोगों का मानना यह है कि अयोग ये उत्राधिकारी के द्वारा जूंगी इतने बड़े कीद्री शासन को नहीं समाल पाई उसके कारण से इस इस तरीके से बहुत वद्वानों के दुवारा अलबलब महरेवन्ष के पतन पर दिए गए हैं महरेवनष के पतन के बाद जो एक नवी संपरदाय या नवीन जो संपरदाय सौरी गलत होगला कहना नवीन वन्ष की च्छापना होती है वह हम अधिकिंगे नेक्स्ट क्लास म पिल्कुल फ्रेश नए टॉपिक के साथ स्टार्ट करेंगे अगर आपको मेरे क्लास अच्छी लगती हो तो प्लीज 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 मेरे वीडियो को शेयर कीजे और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे थैंक यू